Welcome back student हम लोग आजकल पढ़ रहे हैं जनसंचार और रचनात्मक लेखन, जो कि हिंदी ख नाम से पेपर है। सभी यूजी कोर्सेज का हिंदी ख बेटा वो होता है, जिन बच्चों ने टेंथ क्लास तक हिंदी पढ़ी होती है, इलेवन ट्वेल्थ क्लास में हिंदी नहीं पढ़ी होती है। तो बेटा आपकी जो रिसिप्ट है, आपकी फ़ीस जो फ़ीस की जो रिसिप्ट होगी, उसमें आप लोग देख सकते हैं, पेपर का नाम आपके लिखा हुआ होगा जनसंचार और रचनात्मक लेखन तो आपका ये पेपर रहेगा। और इस पेपर का दूसरा पार्ट हम लोग आजकल कर रहे हैं जनसंचार माध्यम और रचनात्मक लेखन। इसमें हम लोगों ने प्रिंट माध्यम पढ़ लिए थे। प्रिंट माध्यम में आपके समाचार पत्र थे, पत्रिकाएँ थी, पुस्तकें थी। इसके बाद हमने इलेक्ट्रॉनिक माध्यम पढ़ लिए थे। इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में हमने रेडियो पढ़ा था, टीवी पढ़ा था, कंप्यूटर पढ़ा था, फ़िल्में पढ़ी थी, वीडियोस पढ़े थे हम लोगों ने। इसके बाद हमने न्यू इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में हमने कंप्यूटर्स को भी देख लिया था हमने। इसके बाद अब हम पढ़ रहे हैं इस पार्ट में आपका बाह्य संचार माध्यम। तो बेटा पेपर का नाम है जनसंचार माध्यम। सभी के सभी यूजी कोर्सेज में आपके फोर्थ सेमेस्टर में शामिल है ये। इसका पहला पार्ट हम लोग कर चुके हैं, दूसरा पार्ट आज मैं आपको करवा रही हूँ। दूसरे पार्ट के भी एक्चुअली हम लोग दो पार्ट कर चुके हैं, तीसरा भाग आपका मैं याद करवा रही हूँ। इसका नाम है बाह्य संचार माध्यम। तो विश्व की सबसे पुरानी संचार प्रणाली के रूप में सीधे जनता तक पहुँचने का एक विशिष्ट माध्यम बाह्य संचार ही रहा है। मतलब जनता के साथ डायरेक्टली बात करना, रूबरू होकर के बात करना, इसे बाह्य संचार माध्यम नाम दिया गया है। यानी कि बाहरी रूप से संचार कर रहे हैं, आप सीधे डायरेक्ट कांटेक्ट में आकर के संचार कर रहे हैं। किस तरीके से कोई सभा कर ली, कोई मीटिंग कर ली, कोई प्रदर्शनी लगा ली, कोई मेला कर लिया, इनके ज़रिए जो संचार होता है उसे बाह्य संचार माध्यम कहा जाता है, जिसमें सीधे सीधे जनता आपके सामने होती है और आप उनको कोई अपनी बात पहुँचा रहे होते हैं। जैसे कि चुनावी रैलियाँ होती हैं या कोई मेला होता है, कोई प्रदर्शनी होती है, कहीं कोई भाषण दिया जा रहा होता है या कोई नुक्कड़ नाटक होता है, ये सभी के सभी बाह्य संचार माध्यम कहलाते हैं। दुनिया की ये सबसे पुरानी संचार प्रणाली मानी जाती है, क्योंकि बेटा अगर आपने पुराना कोई साहित्य पढ़ा है तो उसमें आपने ये भी देखा होगा कि जो गुरु शिष्य परंपरा चलती थी वो यही था कि सामने शिष्य बैठे हुआ करते थे, गुरु उनको शिक्षा दिया करते थे, तो वो भी बाह्य संचार प्रणाली ही हुआ करती थी। पुराने समय में जगह जगह लगने वाली प्रदर्शनी मेलों के द्वारा लोगों को विभिन्न सूचनाओं का आदान प्रदान सहज रूप से हो जाया करता था। जगह जगह प्रदर्शनी लगा करती थी, मेले लगा करते थे, तो उनमें क्या होता था कि लोगों को सूचनाएँ देना, उन तक अपनी बात पहुंचाना, अपने संदेश पहुंचाना आसानी से हो जाया करता था। जैसे कि आपने अगर पढ़ा होगा भारतवर्ष उन्नति कैसे हो, वो भाषण भी बेटे बलिया के मेले में ही दिया था भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने, तो ये भी बाह्य जो है संचार प्रणाली का ही एक तरह से उदाहरण था।
इनमें दिए जाने वाले भाषणों, खेले जाने वाले नुक्कड़ नाटकों के द्वारा सीधे संचार की सुविधा के कारण सूचनाएँ ज़्यादा प्रभावी रहती थी, क्योंकि सामने आपके एक्ट किया जाता है या सामने से कोई बात बोली जाती है तो इनका प्रभाव आम लोगों पर ज़्यादा रहा करता था, क्योंकि सुनने के लिए वही लोग पहुँचा करते थे जो पहले से इम्प्रेस हुआ करते थे। तो जो लोग इम्प्रेस्ड हैं ऑलरेडी उनको जब कोई बात सुनाई जाती है तो उन पर उस बात का ज़्यादा असर पड़ता है। लेकिन क्षेत्राधिकार सीमित हो, होता था इसका, यानी कि आप अपने सामने बिठा करके कितने लोगों को कोई बात अपनी बता सकते हैं, सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार। ये बात आपकी बहुत ज़्यादा जैसे कि आजकल आप टीवी पर बोले हज़ारों लाखों लोगों तक आपकी बात पहुँच गई, आपने मीडिया में कोई बात कही लाखों लोगों तक पहुँच गई, तो वो चीज़ नहीं होती थी। उस क्षेत्र में, उस पर्टिकुलर टाइम पर, उस खास जगह पर जितने लोग उपलब्ध होते थे सिर्फ़ उन्हीं तक अपना संदेश भेजा जा सकता था। यही बात आज भी है, किसी सभा में, किसी मीटिंग में, किसी नुक्कड़ नाटक में बाह्य संचार माध्यम के दौरान या बाह्य संचार माध्यम के जो होता है उसके माध्यम से जब हम कोई संदेश भेजते हैं तो हमारे पास अधिकार जो है उतना ही सीमित हो जाता है। उस पर्टिकुलर जगह पर, उस पर्टिकुलर टाइम में जितने लोग हमारे सामने होंगे बस उन्हीं तक हम अपना संदेश भेज सकते होते हैं। लेकिन अब भी क्षेत्रीय स्तर पर इन संचार माध्यमों की उपयोगिता को नकारा नहीं जा सकता। इस सीमित एक सीमा के बावजूद भी कि भाई हम एक टाइम में सिर्फ़ उन्हीं लोगों तक संदेश भेज सकते हैं जो हमारे सामने हैं, इसके बावजूद भी इनकी उपयोगिता जो है, इनका जो इम्पोर्टेंस है, उसको कोई नकार नहीं सकता है। आज भी समाज में इनकी उपयोगिता बहुत ज़्यादा बनी हुई है। इस दिशा में नुक्कड़ नाटकों की उपयोगिता सबसे ज़्यादा मानी जाती है बेटा। अब उदाहरण दिए जाएँगे आपको प्रदर्शनी और मेले। पुरानी संचार प्रणाली में सबसे ज़्यादा प्रचलित संचार पद्धति थी। पुराने टाइम में क्या होता था, सबसे ज़्यादा प्रदर्शनी और मेले लगा करते थे। लोक माध्यम होने के कारण लोक की भूमिका इनमें अधिक होती थी। लोक माध्यम था यानी कि आम लोगों का माध्यम था ये, तो इसमें भूमिका भी आम लोगों की ही हुआ करती थी। ये लोक माध्यम केवल मनोरंजन के साधन मात्र नहीं है, बल्कि यह मानवीय मूल्यों के विकास में अहम भूमिका निभाते रहे। केवल मनोरंजन का साधन नहीं होते थे प्रदर्शन और मेले, प्रदर्शनियाँ और मेले, बल्कि यह साथ साथ लोगों के अंदर वैल्यूज को डेवलप करने में भी, मूल्यों के विकास में भी अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाया करते थे। किसी खुले स्थान पर आयोजित किए जाने वाली प्रदर्शनियों और मेलों में किसी निश्चित संचार की प्रक्रिया का निर्धारण नहीं होता, यानी कि किसी खुले स्थान पर प्रदर्शनी आयोजित कर ली जाती है, मेला लगा लिया जाता है, वहाँ पर कोई ऐसा संचार की कोई प्रॉपर एक फिक्स प्रक्रिया नहीं होती है कि हम इस तरीके से ये संदेश देंगे, इसको ये संदेश देंगे, इस जगह पर ये संदेश देंगे या इस समय पर ये संदेश देंगे, कोई फिक्स नहीं होता है। जितने लोग आ गए, इकट्ठे हो गए, उनको संदेश दे दिया जाता है। तो बल्कि इन मेलों में आने वाले लोग किसी भीड़ की तरह आते हैं और अपनी इच्छाओं के अनुरूप किसी एक स्थान पर ठहरते हैं। जो आने वाले लोग होते हैं इन जगहों पर अपनी इच्छा से आते हैं, आपको बुलाने से नहीं आते हैं, भीड़ की तरह से आते हैं। उसमें हर तरह के लोग होते हैं, अमीर, गरीब, एक तरह से बुद्धिमान, कम बुद्धिमान, कम पढ़े लिखे, ज़्यादा पढ़े लिखे, सब तरह के लोग इसमें होते हैं और अपनी इच्छा के हिसाब से किसी जगह पर ठहरते हैं। आप अपना संदेश दे भी रहे हैं, आप वहाँ भाषण दे भी रहे हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि वो लोग आपका पूरा भाषण सुनेंगे ही, वो पूरी तरह से आज़ाद होते हैं कि आपकी बात को सुने ही नहीं, बीच में चले जाएँ, शुरुआत में रुके ही नहीं या पूरी बात सुने, ये उनकी अपनी इच्छा होती है। तो इन प्रदर्शनियों में प्रायोजित किए जाने वाले नाटकों, नृत्य नाटकों, लोकगीतों, कवि सम्मेलनों आदि के द्वारा वहाँ आने वाले दर्शकों को मौखिक संचार का आधार मिल पाता है। यहाँ पर कैसे संचार होता है? नाटकों के द्वारा, नृत्य नाटिकाओं के द्वारा, लोकगीतों के द्वारा, कवि सम्मेलनों के द्वारा, भाषण के द्वारा, प्रवचन के द्वारा, इस तरीके से बाह्य आपका जो है संचार होता है। तो इन नाटकों तथा अन्य कार्यक्रमों में कार्यक्रम प्रस्तुत करने वाले किसी न किसी संदेश को समाज तक पहुंचाना चाहते हैं। इन जगहों पर जो कार्यक्रम प्रस्तुत कर रहे होते हैं, चाहे वो नृत्य कर रही हो या कोई संदेश दे रही हो, कोई भाषण दे रही हो, कोई आपका जो है लोकगीत गा रही हो, कवि सम्मेलन कर रही हो, उनका मकसद होता है कि आम जनता तक वो कोई ना कोई संदेश पहुंचाएँ। जैसे कि आजकल चुनावी रैलियों में क्या होता है, उनका मकसद होता है अपने आपको खुद को वोट देने के लिए लोगों को कन्विंस करना, तो संदेश भेजना होता है। इसलिए नाटक के रुचिकर या लोकगीतों के रुचिकर लोग कार्यक्रम के दौरान वहाँ खड़े होकर उसे देखने लग जाते हैं। इसी वजह से जिन लोगों को नाटक में रुचि होती है या जिनको गीत में रुचि होती है, नृत्य में रुचि होती है, वो लोग उसको रुक करके देखने लग जाते हैं। नुक्कड़ नाटक का बेटा इसी तरीके से पर्पज सॉल्व होता है। वो लोग पहले लोगों को आकर्षित करते हैं अपनी तरफ, डमरू बजाएँगे, ढपली बजाएँगे, शोर मचाएँगे, उल्टी सीधी हरकतें करेंगे ताकि लोग उनको देखने के लिए रुकें। उसके बाद वो अपना संदेश भेजते हैं लोगों तक। तो ऐसे में प्रसारित किए जाने वाला संदेश एक साथ ही भीड़ को मौखिक रूप से प्राप्त हो जाता है। जितने भी लोग वहाँ पर होते हैं उन सबको एक साथ ये संदेश मिल जाता है। ऐसे प्रदर्शनियों और मेलों में अक्सर विभिन्न लोग जनसभाओं और गोष्ठियों का भी आयोजन करते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, बलिया के मेले में भाषण हुआ था भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का। तो इस तरीके के जो मेले होते हैं यहाँ पर जनसभाएँ भी आयोजित की जाती हैं, गोष्ठियां भी आयोजित की जाती हैं। तो इन जनसभाओं और गोष्ठियों में बोलने वाला व्यक्ति अपनी बात कहता है और भीड़ के लोग उसकी बात को सुनते हैं। आमतौर पर यहाँ टू वे कम्युनिकेशन नहीं होता है, दो तरफा संचार नहीं होता है, एक तरफा संचार होता है, यानी कि बोलने वाला व्यक्ति ही सिर्फ बोल रहा होता है, बाकी सब लोग उसको सुन रहे होते हैं। तो बोलने वाला व्यक्ति जो होता है उसके संदेश से भीड़ में रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने अनुसार उसके विषय बातों से विषय में मत रखता है। जो बोलने वाला व्यक्ति है उसको सुनते सब लोग हैं, लेकिन उसके बारे में सबके अपने अपने विचार होते हैं, प्रतिक्रिया सबकी अपनी अलग अलग होती है। इसीलिए संचार का ये परंपरागत प्रकार मौखिक होने के बावजूद भी संचार की सशक्त पहचान के रूप में आज भी प्रचलित है, क्योंकि बहुत से लोगों को एक साथ संदेश दे दिया जाता है। कोई मॉर्निंग असेंबली है स्कूल की, कोई कॉलेज का कोई मीटिंग है, कोई फेस्ट है, कोई फेस्ट है, या कोई संचार की जो है क्या कि आपका कोई मीट, कोई मेले की कोई सभा है, या कोई प्रवचन हो रहा है कहीं पर, कोई कथा हो रही है, कथा वाचन हो रहा है, इन सब जगहों पर क्या है, बाह्य संचार हो रहा है।
तो आम जनता को अपने विचारों से अवगत कराने के लिए आज भी कई लोग प्रदर्शनियों और मेलों के दौरान इस तरह के कार्यक्रम का आयोजन करते हैं। जहाँ भी प्रदर्शनी होती है, मेला होता है, वहाँ पर ऐसा एक सभा ऐसी रखी जाती है जहाँ पर वक्ता होते हैं, वो बोलते हैं और सभी लोग उनको सुनते हैं। तो ये बात थी प्रदर्शनी और मेले की। इसके बाद है नुक्कड़ नाटक। नुक्कड़ नाटक का प्रचलन भी बहुत टाइम से रहा है बेटा, वर्षों से इसका जो है प्रदर्शन होता चला आ रहा है। नाटकों के लिए किसी मंच या सभागार की आवश्यकता नहीं होती है। नुक्कड़ नाटक की सबसे बड़ी विशेषता यही है कि इसके लिए कोई सभागार नहीं चाहिए होता, कोई मंच नहीं चाहिए होता, बल्कि नाट्य मंडली के लोग किसी भी जगह पर खड़े होकर के एक दायरे में अपने नाटक को करना शुरू कर देते हैं। एक गोल धारा बना लेते हैं, गोला बना लेते हैं, उस घेरे के अंदर वो लोग नाटक करना शुरू कर देते हैं। किसी भी गली के नुक्कड़ पर, किसी भी मैदान में, किसी भी जगह पर ये लोग कर लेते हैं बेटा। ये जरूरी नहीं है कि मंच पर ही करें, मंच पर भी कर लेते हैं, लेकिन ये उस चीज के मोहताज नहीं होते हैं। जहां जगह मिल जाए उतना पर ये लोग कर लेते हैं। और नुक्कड़ नाटकों में विशेष रूप से किसी समस्या को आधार बनाकर उसे खेला जाता है। नुक्कड़ नाटक जब भी खेला जाता है तो उसमें आमतौर पर कोई ना कोई मैसेज देना होता है, कोई संदेश देना होता है इसका मकसद, और उसी पर्पस को ध्यान में रखते हुए नुक्कड़ नाटक खेले जाते हैं। कोई ना कोई समस्या ली जाती है, उसको लोगों के सामने रखा जाता है, फिर उसे कैसे समाधान किया जाए, कैसे उससे मुक्ति पाई जाए, ये बताया जाता है। तो भारतीय स्वतंत्रता से पूर्व नुक्कड़ नाटकों में भारत की दुर्दशा तथा अंग्रेजों की गलत नीतियों पर प्रकाश डालने के लिए इन नाटकों को गांव-गांव, बस्ती-बस्ती जाकर खेला जाता था। बेटा, भारत की आजादी से पहले जब आजादी का संग्राम हमारा चल रहा था, हम लोग आजादी की लड़ाई लड़ रहे थे, उस दौरान अगर कोई खुल करके अंग्रेजों के खिलाफ बोलता था तो उसको जेल में डाल दिया जाता था। इसलिए जो हमारे भारत के जो लोग थे वो आर्टिस्ट के तौर पर कहीं गीत गा के, कहीं नाटक करके, कहीं सभा करके आम लोगों को जागरूक करने के प्रयास किया करते थे। तो ऐतिहासिक नाटक आमतौर पर इस्तेमाल किए जाते थे इसमें, या फिर जैसे भारत दुर्दशा नाटक है भारतेंदु हरिश्चंद्र का, इस तरह के नाटक खेले जाते थे जिनमें कि जो सरकार की गलत नीतियां थी उनको उजागर किया जाता था, लोगों को एकजुट होने के लिए कहा जाता था, गांव-गांव, बस्ती-बस्ती जाकर के नाटक खेले जाते थे, लोगों को सरकार की गलत नीतियां बताई जाती थी, उनके खिलाफ एकजुट होने के लिए कहा जाता था, मिल करके आंदोलन करने के लिए कहा जाता था, उनको इंस्पायर किया जाता था, उनके गौरवमय इतिहास से परिचित कराया जाता था, ताकि वो लोग मिल करके अपनी ग्लोरियस हिस्ट्री को याद करते हुए अंग्रेजों के खिलाफ आजादी की लड़ाई लड़ने के लिए एकजुट हो। छोटी छोटी बस्तियों की चौपाल या किसी खुले मैदान में नाटक मंडली के लोग अचानक खड़े होकर ढोल बजाकर, ढपली बजाकर, डमरू बजाकर लोगों को अपना नाटक देखने के लिए आमंत्रित करते थे। मतलब ये तरीका होता है नुक्कड़ नाटक का कि लोगों को पहले आप इकट्ठा कीजिए, किसी भी जगह जाकर के आप उल्टी सीधी हरकतें भी कई बार करनी पड़ जाती हैं उनको, मंडली वालों को। पर्पज होता है लोगों को इकट्ठा करना सबसे पहले। जब लोग इकट्ठे होंगे उसके बाद नाटक शुरू होता है, और नाटक शुरू होता है तो उसमें किसी न किसी समस्या को रखा जाता है और फिर उस समस्या का समाधान बताया जाता है। तो इस नाटक के द्वारा वे समाज के सामने अपने संदेश को सहजता से पहुंचा पाते थे।
आज भी वही बीत है बेटा, आज भी वही बात है, बिल्कुल सच्ची बात है कि नाटक के द्वारा, नुक्कड़ नाटक के द्वारा नुक्कड़ नाटक कर्मी जो होते हैं समाज के सामने अपने अपने संदेश को बड़े आराम से पहुँचा देते हैं। कहानी में बंधे होने के कारण समस्या या संदेश के नाट्यांकन से सामान्य जनता अभिभूत होती होती है। कहानी होती है इसमें प्रॉपर नुक्कड़ नाटक में वही कहानी होती है, दिलचस्प कहानी होती है, इसलिए लोग उसके साथ कनेक्ट हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं और साथ में उसको फील कर पाते हैं, उस समस्या को समझ पाते हैं कि हाँ ये समस्या है और साथ में वहाँ से उसको, उनको हल भी मिल जाता है। तो यही कारण है कि आज भी नुक्कड़ नाटक कहीं हो रहा हो तो देखने के लिए लोग भीड़ लगा लेते हैं, लोग रुक करके देखना पसंद करते हैं। सभी लोगों के सामने ये नाटक खेला जाता है और एक समान संदेश सभी तक आसानी से पहुँच जाता है, बड़ी सहजता से पहुँच जाता है। लेकिन नुक्कड़ नाटकों की सबसे बड़ी समस्या क्या है कि इसे खेलने के लिए नाटक मंडली को खुद दूर दराज के क्षेत्रों में जाना पड़ता है, समस्या का नाट्य रूप प्रस्तुत करना पड़ता है। कोई भी समस्या है उसको नाटक के रूप में पेश करना पड़ता है, उसके बाद लोग उसके साथ कनेक्ट होते हैं, उसके बाद उनको समस्या बतानी पड़ती है। तो लोगों को क्या होता है, इसके लिए खुद जाना पड़ता है दूर दूर तक। साथ में उनको कोई इससे इनकम नहीं होती है। आमतौर पर नुक्कड़ नाटक करने वालों को, क्योंकि लोग कहीं भी गली चौराहे पर खड़े होकर देख रहे हैं, उसके लिए कोई टिकट नहीं लेते हैं, तो इससे नुक्कड़ नाटक करने वालों को कोई आमदनी नहीं होती है। तो एक तरीके से वॉलंटियर बेस, वॉलंटियर बेसिस पर ही होता है कि आप खुद लोगों को जागरूक करना चाहते हैं तो आप नुक्कड़ नाटक कर रहे हैं, इससे आपको कोई आमदनी नहीं होती है। उल्टा जगह जगह जाने के लिए लोगों को खर्च करना पड़ता है, अपनी जेब से खर्च करके वो लोग जाकर नुक्कड़ नाटक दिखाते हैं। इसलिए और फिर साथ में अपना टाइम भी देना पड़ता है, अपने सारे काम छोड़ करके अपनी जेब से खर्चा करके जाकर के आप कहीं मंडली बनाएँगे, वहाँ प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद आप लोगों के सामने उस नाटक को दिखाएँगे। तो इससे क्या होता है कि एक बहुत टाइम लगता है, बहुत टाइम टेकिंग होता है, ये खर्चीला भी हो जाता है करने वालों के लिए, हालाँकि देखने वालों के लिए तो बिल्कुल मुफ्त में होता है, लेकिन जो नाटक मंचन करते हैं उन लोगों के लिए थोड़ा सा खर्चीला हो जाता है, क्योंकि अपनी जेब से खर्च करना होता है, उनको मिलता कुछ भी नहीं। साथ में उनको एक तरह से एक जैसी यूनिफॉर्म भी बनानी होती है, तो यूनिफॉर्म के लिए भी उनको कई बार खर्चा करना पड़ता है। आउटपुट इससे उनको मिलता नहीं है, केवल एक फेम मिलता है, एक प्रसिद्धि मिलती है, कई बार वो भी नहीं मिलती है। ये लोग करते रहते हैं, लोगों को इनकी उसका नाम भी नहीं पता चलता, इनके नुक्कड़ की मंडली का नाम भी पता नहीं चलता है। और साथ में कई बार ऐसा भी होता है कि नुक्कड़ नाटक लोग देख गए, लेकिन उसमें जो नुक्कड़ नाटक करने वाले संदेश देना चाहते होते हैं वो लोगों तक पहुँचता भी नहीं है। लोग उस संदेश को नहीं देखना पसंद करते, केवल कहानी को एंजॉय करना चाहते होते हैं। फिर भी इस माध्यम का प्रभाव बहुत शक्तिशाली होता है। माना जाता है फिर भी कि नुक्कड़ नाटक का प्रभाव बहुत सशक्त होता है। लोगों में जागृति लाने के उद्देश्य से खेले जाने वाले ये नाटक आज भी जन जन में लोकप्रिय हैं। आज भी नुक्कड़ नाटक लोगों में पसंद किए जाते हैं, तो उसका कारण यही है कि इनका प्रभाव तो पड़ता है। तो बेटा ये थे बाह्य माध्यम जनसंचार के। हमने क्या क्या पढ़े?
प्रदर्शनी और मेले और नुक्कड़ नाटक। मान लीजिए आपसे क्वेश्चन आ जाता है कि जनसंचार के बाह्य माध्यमों का वर्णन कीजिए तो इसके लिए आप इसका आंसर यहाँ से बड़े आराम से लिख सकते हैं और इस तरह के क्वेश्चन बेटा आएँगे इस बार। आपको मालूम है एनईपी 2020 के अकॉर्डिंग आपका सिलेबस है, उसी हिसाब से आपके क्वेश्चन बेटा आपसे डायरेक्ट नहीं पूछे जाएँगे। ये बात मैं आपको बार बार बता रही हूँ कि आपके क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट नहीं पूछे जाएँगे, आपसे घुमा फिरा करके इनडायरेक्ट वे में क्वेश्चन पूछे जाएँगे और उसका आंसर आपको अपने तरीके से ही लिख के देना पड़ेगा। इसलिए आप लोग थॉरो रीडिंग कीजिए बेटा, अगर आप थॉरो रीडिंग नहीं करेंगे तो आप आंसर नहीं लिख पाएँगे, इसलिए आप किसी भी शॉर्टकट के चक्कर में ना पड़े। मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप लोग थॉरो रीडिंग करें, जितने वीडियोज बना रही हूँ सबको ध्यान से देखें। आप एक घंटे, आधे घंटे, दो घंटे के वीडियोज के चक्कर में ना पड़े, क्योंकि आप जब आप तीन घंटे का पेपर लिखने बैठेंगे तो आपके पास कंटेंट नहीं होगा और आप शॉर्टकट में देखेंगे, इसलिए थोड़ा सा डिटेल में देखते चलिए। तो ये था बेटा आपका संचार के बाह्य माध्यम जो हमने आज के वीडियोज में, आज के वीडियो में किए। इससे पहले हमने इलेक्ट्रॉनिक माध्यम किए थे, उससे पहले हमने प्रिंट माध्यम किए थे। जो जनसंचार के सारे के सारे माध्यम हो गए हैं। इसके बाद के वीडियो में बेटा मैं आपके लिए बनाऊँगी कि जनसंचार माध्यमों में हिंदी भाषा, जनसंचार के माध्यमों में हिंदी भाषा कैसे काम कर रही है, इसका वीडियो हमारा अगला रहेगा। तब तक आप इसको देखिए, कहीं कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए बेटा। आपकी परीक्षाओं के लिए आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ। Have a great day ahead. जय हिंद, जय भारत।